मंगलवार को जीन में कारे करताओं कि एक बैटब को संबोधित करते वे अजय सिंग चोटाला ने उनकी हुसला अफजाई की और यह भी कहा कि जल्द ही और भी बड़े जहरे जेजीपी में सामिल होंगे इससे पुरुव उन्होंने प्रेस के संबोधन में पुरुव आईपियस अधिकारी रणबीर सर्मा का परीश्य करवाया याद रहे कि रणबीर सर्मा ने आईजी रहते वे नोकरी से इस्टिफाद देकर राश्टिय लोग सवराज पार्टी का गठन कर लिया था रणबीर सर्मा पुरुव केंग्रिय मंत्री आईडी स्वामी के दमाद है मंगलवार को अजे सिंग चोटाला के बगलगीर होकर पंडित रणबीर सर्मा ने जेजी पी से गटबंदर करने का आलान करते वे कहा कि जिन लोगों ने आपसी सदभावना को तोड़ा है उन्हें मूँ तोड़ जवाब किया जाएगा सर्मा ने भविष्य की राजनेती अजे सिंग के साथ रहे कर करने का सपश्ट एलान किया राष्ट्रिये लोक्षवराज पार्टी ने ताउ देविलाल के लोक राज को सामने रक्त हुए लोक्षवराज पार्टी तैयार की थी और आज जिन लोगों ने हमारी भाईचारे की सदभावना को खराब किया है सामाजिक सद भावनाव को दोबारा त्यार करने के लिए हम और आजे भाई साभी कट्टे हुए है दोनों पार्टियां का जोड़तार गटबंदन होगा और जो भाई सामाजिक सद भावनाव को तोड़ने कोशिश करेगा उनको मूँ तोड़ जोड़ दिया जाएगा आपके जरा हमारे समाज के लड़ाई करागे लिए उदर अजे सिंग चोटाला ने मंगे राम गुपता के नाम को खारिश करते हुए कहा कि जीन से कैडर बेस उमीदवार को टिकट दी जाएगी उन्होंने दिगविजे के नाम पर दासनिक अंदाज में कहा कि संभावना ये तो बनी ही रहती है हाला कि मंगलवार देर रात तक बुदवार तक जेजीपी अपना उमीदवार घोसित कर देगी अब जाना एक अलग बात है मांगे राम जी के घर कोई पहली बार भी पहले भी गई पर हमने प्रत्याशी के तोर पर उनको ना उनका चैन किया ना उनको कहा अब बिल्कुल केडर का नहीं होगा बिल्कुल मैं पहला संटैंस यह का है मने दूँ साथी बैठ करके करेंगे तो यह संभावना हो सकती है दिगविजे पर न तो हर चीज में छूपी रहती है लेकिन तब तक टिक्ठार्तियों की धरकणे तेज रहने की संभावना यह बनी रह सकती है जिस परकार आजे सिंग के कैडर बेस कैंडिडेट कारने की बात कही है उससे दिगविजे पर दीब गिल की उमिद्वारी के अधिक चांस बनते दिखाई दे रहे है इसके अत्रिक जिस परकार रणबीर सर्मा ने जेजीपी से सियासी रिस्ते कायम किये है उससे ब्रामन मद्दाताओ के धुरुविकरन भी मुमकिन होसकेगा एक बड़ा सवाल है